जय हिंद डियर स्टूडेंट, 2017 का आज हमारे पास सेकंड पार्ट हम लोग देख रहे हैं। सेकंड पार्ट में हम लोग कंटिन्यूटी कंटिन्यूटी के अंदर हम देख रहे हैं बच्चों, पार्ट फर्स्ट के अंदर हम लोग लगभग 14 क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। रिमेनिंग क्वेश्चन आज अब हम लोग कंटिन्यू करने जा रहे हैं। बार बार मैं बच्चों आपको एक ही चीज़ बोल रहा हूं कि यदि आप NDA का पेपर देने जा रहे हैं इस बार अप्रैल वाला, तो आप वर्ल्ड ज्योग्राफी के latitude and longitude, rocks, volcano, earthquake, winds, ocean current, exogenetic and exogenetic and endogenetic forces जरूर आप पढ़ के जाइए बच्चों, क्योंकि ये वो सारे टॉपिक्स है जहाँ से कंटिन्यूएशन में हमारे क्वेश्चन हम लोगों को देखने को मिल रहे हैं। अभी हम लोग एक सौ सत्रह, वन हंड्रेड सेवनटीन क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके थे। क्वेश्चन नंबर 138 हमारे सामने है। Which of the following is a causes of acid rain. ठीक है, एसिड रेन अम्लीय वर्षा के बारे में हम लोगों ने सुना है। एसिड रेन का जो मेन जो रीजन होता है बच्चों, वो होता है सल्फर डाइऑक्साइड एंड NO2 और SO2 gas. Sulphur dioxide, ठीक है, और NO2 जो गैस है, ये दोनों दोनों जो मेन कॉजेसिव फैक्टर है किसके लिए, एसिड रेन के लिए। ठीक है, जो हमारे विमान वगैरह होते हैं उससे NO2 गैस का इमिशन होता है। सल्फर डाइऑक्साइड गैस हम लोग देखते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में इमिट होती है, और जब ये वाटर के साथ रिएक्ट करती है तो फिर देखेंगे नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड बन जाता है, जो बन जाता है क्या, एसिड रेन। क्या बन जाता है, एसिड रेन। तो एसिड रेन के लिए मेनली हम लोग देखेंगे जो कॉजेसिव फैक्टर है वो कौन है, सल्फर डाइऑक्साइड है, SO2। बाकी हम कार्बन डाइऑक्साइड को तो ग्रीन हाउस गैस बोलते हैं। क्या बोलते हैं, green house gas. Green house gas बोलते हैं किसको हम, कार्बन डाइऑक्साइड को। ठीक है, बाकी ओजोन हम लोगों ने देखा ही है, है ना। ओजोन जो कहाँ मिलता है, स्ट्रेटोस्फीयर में मिलता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी हमारा कि ओजोन कहाँ पर मिलता है, स्ट्रेटोस्फीयर में। और ओजोन जो है हमें किससे बचाता है, अल्ट्रावायलेट रेडिएशन से प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 18, sunrise in eastern Arunachal Pradesh है ना, would be about how many hours before sunrise in western Gujarat. यानी कि हम लोग इंडिया का ईस्टर्न मोस्ट और वेस्टर्न मोस्ट यदि स्टेट देख रहे हैं तो गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में, अरुणाचल और गुजरात के बीच में टाइम का डिफरेंस क्या होगा, अरुणाचल और किसके बीच में, गुजरात के बीच में टाइम का डिफरेंस क्या होगा। तो बच्चों हम लोगों को पता है इंडिया का जो लॉन्गिट्यूडनल एक्सपांशन है 68 डिग्री 7 मिनट ईस्ट लॉन्गिट्यूड से स्टार्ट होता है गुजरात से, और 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट लॉन्गिट्यूड पे जाकर के इंडिया का अरुणाचल प्रदेश में फिनिश होता है। यानी कि इंडिया का लॉन्गिट्यूडनल एक्सपांशन है between 68 degree 7 minute to 97 degree 25 minute. 68 degree 7 minute to 97 degree 25 minute के बीच में इंडिया का कौन सा एक्सपांशन है, लॉन्गिट्यूडनल एक्सपांशन है। यदि इस 97 में से हम 68 को माइनस करते हैं तो अप्रॉक्स में 29 पॉइंट कुछ हम लोग देखने को मिलेगा, जिसको यदि हम एवरेज 30 मान लें और हम लोगों को पता है 1 डिग्री को चलने में 4 मिनट का टाइम लगेगा, 1 डिग्री को पास होने में कितना टाइम लगेगा, 4 मिनट का, तो 15 डिग्री को पास होने में कितना टाइम लगेगा बच्चों, 60 मिनट। 60 मिनट यानी कि 1 आवर, 60 मिनट यानी कि 1 आवर। तो यहाँ पर हम 30 मिनट की जब बात करेंगे तो 30 30 डिग्री, सॉरी 30 डिग्री को क्रॉस करने में कितना टाइम लगेगा, 120 मिनट, और 120 मिनट यानी कि 2 आवर, 120 मिनट यानी कि कितना, 2 आवर, ठीक है। तो अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के बीच में टाइम का डिफरेंस कितने आवर का होगा, 2 आवर का होगा। यानी कि अरुणाचल प्रदेश के ईस्टर्न पार्ट में 2 घंटे पहले सनराइज होगा और गुजरात के वेस्टर्न पार्ट में 2 घंटे बाद में सनराइज होगा। कैसे, 1 डिग्री को चलने में कितना टाइम लगाना है, 4 मिनट, ठीक है। तो 15 डिग्री को चलने में कितना लग जाएगा, 15 डिग्री को चलने में 1 आवर और 30 डिग्री को चलने में 2 आवर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे हम लोग, consider the following states of India in terms of percentage to forest area in relation to total area of the state. यदि हम लोग यहाँ पर देखना चाहेंगे बच्चों तो आपसे पूछा जा रहा है कि इन स्टेट को आपको देखना है फॉरेस्ट परसेंटेज के एरिया पर, फॉरेस्ट के परसेंटेज के एरिया पर। तो आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है कर्नाटका, उड़ीसा, केरला और आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो केरला जो स्टेट है लगभग यहाँ पर हम देखेंगे 50 से 54% जो एरिया इसका कवर्ड है किससे, फॉरेस्ट से। किससे कवर्ड है, फॉरेस्ट से। तो आप देखेंगे बी वाले ऑप्शन में हमारे सामने फर्स्ट क्या है, केरला। फिर हम लोग देखेंगे कर्नाटका स्टेट हम लोगों को मिलेगा, क्या मिलेगा, कर्नाटका, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। अब देखो, लेकिन एक चीज का यहाँ पर हम लोगों को विशेष ध्यान रखना है बच्चों, क्योंकि अलग अलग हम लोग देखेंगे हमारे इंडिया में 1987 में हम लोगों ने क्या बनाया था, फॉरेस्ट सर्वे डिपार्टमेंट बनाया। 1987 में फॉरेस्ट सर्वे डिपार्टमेंट हमारे कंट्री में क्या रिलीज करता है, एक फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट रिलीज करता है हर 2 साल में, ठीक है। पहली बार कब हुआ था ये फॉरेस्ट सर्वे रिलीज, 1987 में। तो फॉरेस्ट सर्वे हमारा जो डिपार्टमेंट है कहाँ पर है, देहरादून में है। और जो फॉरेस्ट सर्वे डिपार्टमेंट देहरादून में स्थित है, लोकेटेड है, वो एवरी 2 ईयर में, हर 2 साल में क्या रिलीज करता है, फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट। तो अभी जो हमारा लेटेस्ट रिपोर्ट आया है वो आया 2021 में। तो अभी हम लोग 2021 का डेटा देख रहे होंगे और 2021 में 2021 में जो हमारा डेटा आया है ये इंडिया का सेवनटीन्थ है। इंडिया का कौन सा है, सेवनटीन्थ है, 17वीं फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है। कौन सा सर्वे रिपोर्ट है, 17वीं। तो अभी हम लोग जो पेपर सॉल्व कर रहे हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर तो हम लोग सिर्फ यहाँ से क्या लेंगे, यहाँ से सिर्फ हम लोग बच्चों ये लेंगे क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है। बेटा पानी का बोतल दे देना थोड़ा सा। तो यहाँ पर हम सिर्फ क्वेश्चन का पैटर्न देख रहे हैं बच्चों, क्या देख रहे हैं, क्वेश्चन का पैटर्न। तो 2021 का जो फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है वो बता रहा है कि इंडिया का लगभग 21.71% जो एरिया है वो कवर्ड है किससे, फॉरेस्ट है। 21.7% एरिया किससे कवर्ड है, फॉरेस्ट से। और 21.67% हमारा रिपोर्ट था कब का, 2019 का। 2019 का फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट बता रहा था कि भारत में 21.67% एरिया कवर्ड है फॉरेस्ट से। और 2021 का जो रिपोर्ट है वो बता रहा है कि इंडिया का 21%, 21.71% एरिया जो कवर्ड है किससे, फॉरेस्ट से कवर्ड है, ठीक है। तो अब आप यहां पर देखो कि 21.
21.71% एरिया कवर्ड, जबकि होना चाहिए 33%। होना कितना चाहिए? 33% होना चाहिए। तब जाकर के हम लोग देखेंगे हमारे यहाँ जो इकोलॉजिकल कंडीशन होगी सारी बैलेंसिंग होगी। बच्चों एक मिनट में पानी। तो देखिए हम क्या बोल रहे हैं, 2021 का जो 17वां फॉरेस्ट सर्वे रिपोर्ट है उसके अकॉर्डिंग तो डेटा ये है, और ये बताता है कि मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा फॉरेस्ट है on the basis of area, on the basis of area. और हम लोग देखेंगे सबसे कम कहाँ मिलेंगे हम लोगों को, पंजाब हरियाणा में। सबसे कम फॉरेस्ट कहाँ पर मिलेंगे परसेंटेज में, पंजाब हरियाणा में और एरिया में भी, ठीक है। एक जगह 1600 स्क्वायर किलोमीटर मिल जाएगा हम लोगों को और एक जगह 1800 स्क्वायर किलोमीटर मिल जाएगा, ठीक है। और जबकि हम लोग मिजोरम की बात करेंगे तो मिजोरम परसेंटेज में सबसे हाईएस्ट है। मिजोरम किसमें हाईएस्ट है परसेंटेज में, मध्य प्रदेश किसमें, एरिया में। और यदि हम मिनिमम की बात करेंगे तो पंजाब हरियाणा है। मिनिमम की बात करेंगे तो कौन है, पंजाब और हरियाणा। तो ये हमसे क्वेश्चन पूछा जा रहा 2017 में, कब पूछा जा रहा, 2017 में। तो देखो सबसे ज्यादा केरला वाले स्टेट में हम लोग फॉरेस्ट मिलता है, क्योंकि बहुत ज्यादा वेरिएशन हम लोग देखेंगे नहीं आया है। दूसरा हम लोग देखेंगे कर्नाटका जो है उसके पास में मिल जाएगा हम लोगों को लगभग 20% के आसपास, 54% हम लोगों को केरला में, 20% के आसपास हम लोगों को कर्नाटका में मिल जाएगा। फिर हम लोग देखेंगे आंध्र प्रदेश है, कौन सा स्टेट है, सॉरी पहला हम लोगों ने क्या बता दिया केरला, दूसरा हम लोग क्या बता रहे उड़ीसा, दूसरा क्या है बच्चों उड़ीसा, उड़ीसा, ठीक है। और उड़ीसा के बाद हम लोग देखेंगे कर्नाटका, और कर्नाटका के बाद में आंध्र प्रदेश, कर्नाटका के बाद में कौन है, आंध्र प्रदेश। तो हमारा जो राइट होगा वो क्या होगा, सी होगा, यानी कि सबसे ज्यादा केरला में मिल रहा है अकॉर्डिंग टू 2017। दूसरा हम लोग देखने जा रहे हैं तो केरला के बाद उड़ीसा है, उड़ीसा के बाद हम लोग देखेंगे बच्चों तो कौन मिल जाएगा, कर्नाटका है, और सबसे लास्ट में हम देखेंगे तो आंध्र प्रदेश है। लगभग 54% से हम शुरू हो रहे हैं और 18% पे जाकर के बच्चों हम फिनिश हो रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोगों ने देखा कि राइट आंसर हमारा जो कोड हुआ वो क्या हुआ, सी। राइट कोड है क्या है बच्चों हमारा, सी। क्वेश्चन नंबर 20 की हम बात करें, भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में सबसे अधिक लंबी तटरेखा है, है ना, which of the following state has longest coastal boundary. तो वैसे तो गुजरात की सबसे ज्यादा है और सबसे कम गोवा की है। मैक्सिमम कोस्टल बाउंड्री किसकी है, गुजरात, और मिनिमम कोस्टल बाउंड्री किसकी है, गोवा।
इंडिया में कितने कोस्टल स्टेट है? तो इंडिया में कोस्टल स्टेट है बच्चों नाइन, कोस्टल स्टेट कितने हैं? नाइन, और कोस्टल यूटी कितने हमारे पास में? चार। और इन सब का मिला करके टोटल हमारे पास में कोस्टल एरिया कितना है? सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर हमारे पास में टोटल कोस्टल है। लेकिन यहाँ पर बात हो रही है उड़ीसा, तमिलनाडु, कर्नाटका और वेस्ट बंगाल, इन चारों में सबसे ज्यादा कोस्टल एरिया किसका है? तो बच्चों सबसे ज्यादा कोस्टल एरिया हम लोगों को मिलता है तमिलनाडु का। ठीक है, सबसे ज्यादा किसका मिल रहा है इन चारों स्टेट में? तमिलनाडु में। वैसे सबसे ज्यादा पूछता तो गुजरात है, साउथ इंडिया का पूछता तो आंध्र प्रदेश है, बट यहाँ पर पूछा जा रहा है कि इन चार स्टेट में सबसे ज्यादा कोस्टल बाउंड्री किसकी है? तो सबसे ज्यादा कोस्टल बाउंड्री बच्चों आंध्र प्रदेश के बाद हम देख रहे हैं हमारे इंडिया का मैक्सिमम पूछा जाता तो गुजरात, साउथ इंडिया का पूछा जाता तो आंध्र प्रदेश, और यदि हमसे कहाँ का पूछा जा रहा है, यदि हमसे पूछा जा रहा है इन चारों में से, तो हम बता देंगे तमिलनाडु। राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? बी। फिर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस राज्य में सर्वाधिक क्षेत्र में वन आच्छादित? अभी हम थोड़ी देर पहले ही पढ़कर आए। Which of the following state India is the largest area under forest cover. अब यहाँ पर लार्जेस्ट एरिया बात हो रही है बच्चों, परसेंटेज नहीं है, क्वेश्चन को ठीक से सुन लेना। क्या पूछ रहा है वो? Which one of the following state in India has the largest area under forest, यानी कि लार्जेस्ट एरिया पूछ रहा है। परसेंटेज पूछता तो मिजोरम बता देते, क्या बता देते? मिजोरम। सबसे ज्यादा परसेंटेज वाइज कहाँ है? मिजोरम में। यूटी पूछता तो हम लक्षद्वीप बता देते, लक्षद्वीप में 90% हम लोगों को फॉरेस्ट मिलता है, है ना, 84% हम लोगों को कहाँ मिलता है? मिजोरम में। लेकिन यहाँ पूछा जा रहा है एरिया में, तो मध्य प्रदेश में लगभग हम बोलते हैं कि सेवेंटी सेवन थाउजेंड, सतहत्तर हजार वर्ग किलोमीटर जो जमीन है, है ना, लैंड है वो कवर्ड है किससे? फॉरेस्ट से। तो मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया वाला स्टेट कौन है? तो मैक्सिमम फॉरेस्ट एरिया वाला स्टेट है हमारा मध्य प्रदेश। और यदि सेकंड पूछेगा तो छत्तीसगढ़, और थर्ड पूछेगा तो हम अरुणाचल प्रदेश को बताते हैं। ठीक है, और परसेंटेज में सबसे ज्यादा किसका है? मिजोरम का है। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन सा आग्नेय सेल नहीं है? Which of the following is not igneous rock. अब हम लोग थ्री टाइप्स के रॉक बताते हैं बच्चों। तो इग्नियस रॉक का फॉर्मेशन होता है cooling of lava and magma, cooling and solidification of lava and magma. ठीक है, यदि वो अर्थ सरफेस के नीचे होगा तो इंट्रूसिव, अर्थ सरफेस के ऊपर होगा तो एक्सट्रूसिव। तो गैब्रो भी हम देखेंगे कि इग्नियस रॉक है, ग्रेनाइट भी, ठीक है, बेसाल्ट भी, लेकिन डोलोमाइट जो है वो कैसा रॉक है बच्चों? सेडिमेंट्री है। कैसा है? सेडिमेंट्री रॉक है, सेडिमेंट्री रॉक है। कौन सा? डोलोमाइट। तो हमारा क्या पूछ रहा था? Not igneous rock. तो हमारा इग्नियस रॉक कौन सा नहीं है? डोलोमाइट नहीं है। गेब्रो, ग्रेनाइट और बेसाल्ट इग्नियस रॉक है। फिर कोरियोलिस जो फोर्स है वो किसके इफेक्ट के कारण जनरेट होता है? The Coriolis force effect is the result of pressure gradient नहीं, प्रेशर ग्रेडियंट के कारण तो pressure force. Earth axis in inclination नहीं, इसके कारण हम लोग देखेंगे डे और नाइट का जो ड्यूरेशन होता है वो चेंज होता है। अर्थ रोटेशन, अर्थ रोटेशन क्या है बच्चों? राइट आंसर है। पृथ्वी के घूर्णन के कारण है ना क्या होता है, कोरियोलिस फोर्स जनरेट होता है। और ये कोरियोलिस फोर्स किस पे वर्क करेगा? विंड और ओशियन करंट पर। विंड और किस पे वर्क करता है? ओशियन करंट पर वर्क करेगा। कौन? विंड और ओशियन करंट पर वर्क करेगा बच्चों कौन? आपका कोरियोलिस फोर्स। और ये नॉर्थ हेमिस्फीयर में चलने वाले विंड को राइट हैंड साइड और साउथ हेमिस्फीयर में चलने वाले विंड को लेफ्ट हैंड साइड क्या करता है? लेफ्ट हैंड साइड क्या करता है बच्चों? डेविएटेड करता है, ठीक है। और इसको सबसे पहले फ्रांस के साइंटिस्ट फेरल ने दिया था, इसलिए हम इसको फेरल्स लॉ भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Ferrel's law. फिर नेक्स्ट देखिए, मेकोंग जो डेल्टा है, मेकोंग एक रिवर है जिसको हम साउथ ईस्ट एशिया की गंगा भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Ganga of South East Asia, Ganga of South East Asia. और इसका जो डेल्टा है ये कहाँ मिलता है हम लोगों को? क्योंकि ये साउथ चाइना सी में जाकर के ड्रेन होता है, तो साउथ चाइना सी के पास में एक ही कंट्री हम लोगों को दिख रहा है उसके बाउंड्री वाले रीजन में, कौन है? वियतनाम। तो मेकोंग रिवर का डेल्टा कहाँ पर बनता है बच्चों? वियतनाम में। और इस मेकोंग रिवर को साउथ ईस्ट एशिया की गंगा या डेन्यूब भी बोलते हैं। साउथ ईस्ट एशिया की गंगा या फिर क्या बोलेंगे इसको, एशिया का डेन्यूब, क्योंकि यूरोप में एक रिवर है डेन्यूब जो इंपॉर्टेंट है, जिसके किनारे कई सारे कंट्री की कैपिटल लोकेटेड है। नेक्स्ट हम लोग देखिए क्वेश्चन नंबर 25, नदियां आपको देखना है और उनकी ट्रिब्यूटरी देखना है। Which one of the following pair of rivers and tributaries are not correctly matched? Not correctly matched, इनमें से कौन सा ऐसा पेयर जो मैच नहीं है? तो गोदावरी का इंद्रावती तो बच्चों ये तो मैच्ड है, ठीक है। गंगा का पेन गंगा, अरे यहाँ पेन गंगा नहीं होना था, यहाँ राम गंगा होना था। यहाँ राम गंगा होता तो हमारा पेयर सही हो जाता, लेकिन यहाँ क्या लिखा है? पेन गंगा। पेन गंगा और वेन गंगा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? पेन गंगा और वेन गंगा भी किसकी ट्रिब्यूटरी है? ये गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है। कृष्णा भीमा की ट्रिब्यूटरी ये भी सही है। सुखरी, लीलरी, मीठरी, जवाई, सरस्वती, लूनी की ट्रिब्यूटरी ये भी सही है। यानी कि हमारा कौन सा पेयर मैच नहीं है? ऑप्शन बी मैच नहीं है। गंगा के सामने पेन गंगा गलत लिखा है। पेन गंगा किसकी ट्रिब्यूटरी है? गोदावरी की ट्रिब्यूटरी है, राइट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें। Consider the following characteristics of a tropical cyclone. अब ट्रॉपिकल साइक्लोन कहाँ जनरेट होते हैं? तो between Tropic of Cancer and Capricorn. तो क्या इक्वेटर पर भी होगा? नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि इक्वेटर पर डोल्ड्रम रीजन है, साइलेंट जोन है, ठीक है। तो बिटवीन कैंसर एंड कैप्रिकॉर्न के बीच में 8 डिग्री से 24 डिग्री नॉर्थ और 8 डिग्री से 24 डिग्री साउथ के बीच में जो साइक्लोन बनते हैं वो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं, ठीक है। और साइक्लोन के लिए लो प्रेशर का क्या होता है? सेंटर, और हाई प्रेशर की क्या होती है? रेडियस। लो प्रेशर का सेंटर और हाई प्रेशर की रेडियस। तो आउटर से कहाँ आता है एयर? सेंटर की तरफ। आउटर से कहाँ आएगा? सेंटर। और नॉर्थ हेमिस्फीयर में जो आपका साइक्लोनिक विंड होगा वो कैसा चलेगा? एंटी क्लॉकवाइज चलेगा। और साउथ हेमिस्फीयर में कैसा चलेगा? क्लॉकवाइज चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, पहला है warm tea temper warm sea temperature of twenty twenty six degree Celsius.
दूसरा, high relative humidity of atmosphere at at a height of 700 metre, और एटमॉस्फेरिक प्रेशर में क्या है, इनस्टेबिलिटी है, वायुमंडल अस्थिर है। ऊंचाई लगभग हम देख रहे हैं 700 मीटर की ऊंचाई पर वायुमंडल में उच्च आपेक्षिक आर्द्रता है, रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, ठीक है, और 26 डिग्री सेल्सियस का एक उष्ण समुद्री तापमान है। तो अब पूछ रहा है वो, the above mention characteristics are associated with the which of the following cycle of its development, formulation and initial stage, है ना, फॉर्मुलेशन एंड इनिशियल स्टेज। क्यों? क्योंकि बच्चों देखो टेम्परेचर अभी कितना है, 26 डिग्री है, कितना है 26 डिग्री, और हाइट भी हम लोग देख रहे हैं लगभग कितना है, 700 मीटर है। दूसरा देखो मॉडिफिकेशन स्टेज, फुल मैच्योरिटी और डीके। तो हम लोग देखेंगे क्योंकि टेम्परेचर और हाइट ये बता रहा है कि अभी ये साइक्लोन जो है वो किस स्टेज में है, ये फॉर्मुलेशन एंड इनिशियल स्टेज में है, फॉर्मुलेशन एंड इनिशियल स्टेज में है। तो ये जो तीनों कंडीशन है ये साइक्लोन की किस अवस्था को दर्शा रही है, सम समरूपण तथा प्रारंभिक अवस्था, फॉर्मुलेशन एंड इनिशियल स्टेज को शो करेगा। तो इसी के साथ बच्चों ये हमारा 2017 का हम लोगों ने पेपर सेकंड कंप्लीट किया। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम लोग कंप्लीट करेंगे पेपर फर्स्ट को। तो इसी के साथ बच्चों मिलते हैं नए लेक्चर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।